हेलो फ्रेंड, आप सभी का हमारे RV vlogs में स्वागत है। तो देख सकते हैं कि आज मैं करवा चौथ का व्रत हूँ, तो आज क्या क्या बनाई हूँ। मैं यहाँ सब्जी बना चुकी छोले की, उसके बाद में दाल दाल भर के वो बनाई हूँ फरा, और ऐसा भी फरा बनाई हूँ जो पापा जी ने गांव से नया चावल भेजा था, जैसे कि मैं बताई हूँ अगले ब्लॉग में कि मैंने उस चावल को धुल के और ऐसे मतलब छाप दी थी और मिक्सी में उसे थोड़ा थोड़ा करके पीसी हूँ। उसके बाद में देख सकते हैं आप लोग कि दाल भिगो के इसके अंदर भर के वो दाल बनाई हूँ। इसकी रेसिपी मैं आप सबके साथ बाद में शेयर करूँगी, बताऊँगी। तो देख सकते हैं जैसे कि मैं छोला बनाई, फरा, उसके बाद में पूड़ी, खीर, सारी चीज़ें बना के और सब रख दी हूँ, क्योंकि मुझे तैयार भी होना है पूजा के लिए, तो ये सब मैं निकाल रही हूँ। तो आप सब बताइए कि आज का करवा चौथ की तैयारी आप सबका कैसे हो रहा है। जो भी मैं तैयारी करी हूँ, करूँगी, वो सब आप सबको दिखाऊँगी, बताऊँगी कि मैं क्या साड़ी में पहन रही हूँ, कौन सी कलर की साड़ी रहेगी और क्या क्या मेकअप में है, क्या क्या मेरे मतलब पहनने के लिए क्या क्या लेकर आई हूँ, वो सारी चीज़ें आप सबके साथ शेयर करूँगी, बताऊँगी। सबसे पहले तो दिखा रही हूँ आप सबको ये खाना कि जो मैंने बना चुकी हूँ, बन चुका है। अब आगे बस केवल बना खाना बना रहेगा तो बस केवल खिलाना ही खिलाना रहेगा, क्योंकि मैं पूरी तरह से थक चुकी हूँ व्रत की वजह से। पूरे दिन ना पानी ना कुछ ना कहो, इतने टाइम अभी चाँद नहीं निकला, नौ बजे के आस पास कोई करा आठ पैंतालीस, कोई करा नौ बजे। तो देख सकते हैं कि खाना बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है, कोई अब नहीं कमी रह गई, कोई बाकी काम नहीं रह गया। अब सबको खिला के फिर वही बात है कि खा के पी के सोना है और कल बच्चों का स्कूल है, इसीलिए देख सकते हैं आप लोग कि मैं अभी बना के रख दी हूँ। इसके बाद में मैं तैयार होने लगूँगी तो टाइम लग जाएगा पूजा में और तैयारी में। तो आप सबके यहाँ बताइए कि आप लोगों ने बना लिया, नहीं बनाया, क्या है आप सबके यहाँ कैसे कैसे होता है। हमारे यहाँ तो ऐसे चाँद जो मैं बनाती हूँ वो कच्चे चावल, मतलब इसी चावल के आटे से रहेगा, कच्चे पानी से फान के बनता है। तो मैं यहाँ तैयार हो चुकी हूँ, आ चुकी हूँ छत पे पूजा करने के लिए। तो देख सकते हैं कि ये है करवा चौथ माता का फ़ोटो। उसके बाद में जो मैं इस पे मतलब चकड़े पे बना रखी हूँ चाँद और सूरज, तो मेरा चाँद सूरज कच्चे पानी से फानी हूँ, क्योंकि मैं जैसे ये चावल जब फानी थी आटा तो उबाल के पानी करी थी, लेकिन ये कच्चे पानी से मैं सानी हूँ। उसके बाद में चार बत्ती बना के और चाँद बनाई हूँ। और देख सकते हैं आप गोबर का गौर बनाई हूँ। हमारे यहाँ गौ माता के गोबर का गौर बनाया जाता है, तो मैं वही करी हूँ। जो जो हमारे घर पे होता है सेम सब कुछ मैं वही करती हूँ। और ये शादी का सिंघोरा होता है हमारे यहाँ, जब शादी होती है तो ये सिंघोरा हमारे यहाँ शादी में जाता है। इसी सिंदूर से हम अपना पूजा भी करते हैं और ख़ुद को भी लगाते हैं जब हम करवा चौथ का व्रत रहते हैं। मैं भी वही कर रही हूँ। तो हमारे यहाँ जो होता है मैं सब वही रीति रिवाज करती हूँ। ये नहीं कि मैं दिल्ली में हूँ तो यहाँ के हिसाब से पूजा करूँ, ऐसा कुछ नहीं है। मैं अपने यहाँ का ही भाव मतलब सब कुछ तौर तरीका वही सब अपना रखी हूँ। मेरे मायके में भी ऐसे ही होता है, ससुराल में भी ऐसे होता है। तो मैं सेम वही पूजा वही तरीका से करती हूँ। जैसे कि मैंने कहानी सुन ली थी, लेकिन मैं उस टाइम पे चाय नहीं पी थी। अब मैं पूजा पाठ करके सब कुछ हो जाएगा उसके बाद में ही पानी चाय पीऊँगी, उससे पहले नहीं। तो देख सकते हैं कि मैं छत पे बैठ के पूजा कर रही हूँ।
और छत पे पूजा इसलिए कर रही हूँ कि यहाँ से मुझे साफ़ चाँद भी दिख रहा है और यहाँ पर पूजा करने में मेरा ये भी सही है कि यहाँ अच्छे से पूजा भी हो जा रहा है और सब कुछ अच्छे से देख रही हूँ, तारों के छाँव में बैठी हूँ मैं तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो ये है छत जहाँ मैं पूजा कर रही हूँ। तो देख सकते हैं आप लोग कि सात बार गौर पे सिंदूर चढ़ाते हैं हम और वही गौर का सिंदूर फिर बाद में खुद को लगाते हैं। तो इसी तरह से आप लोग समझ सकते हैं कि कैसे हमारे यहाँ पूजा होता है और कैसे मैं पूजा करती हूँ। तो आप सब इसी तरह से बने रहिएगा वीडियो में। तो आप लोग बताइएगा कि आपके यहाँ पूजा हुआ कि नहीं हुआ, क्योंकि अभी तो नौ बज रहा है हमारे यहाँ। तो जैसे नौ बज गए, पूजा तो मैं इसलिए कर रही हूँ कि आप जाके चाँद दिखाए, अब निकला है। तो जो सिंदूर मैं बताई आप सबको कि यही सिंदूर हम लगाते भी हैं, तो ये सिंदूर मैं लगा भी रही हूँ। और ये मेरी चुन्नी जो है ये बार बार सर से उतर जा रही है। ये मेरे शादी की चुन्नी है जो मैं विदाई के समय ओढ़ के आई थी। तो सब लोग, काफ़ी लोग कहने लगे कि जब शादी में ओढ़ के आई थी वो चुन्नी ओढ़ा करो, जब कुछ ऐसा शुभ काम हो, ऐसा पूजा पाठ वाली बात हो तो करो। सामान रहा नहीं है क्योंकि साड़ी भी जो पहनी हूँ वो भी उसका भी पल्ला ऐसे ही है और ये चुन्नी भी ऐसे ही है। तो मुझे मतलब शुभ के लिए मैं रख ली कि भाई अच्छी बात है, सब लोग सही कह रहे हैं। आंटी उंटी जी भी कहने लगे कि ये रखना चाहिए, करना चाहिए इसी तरह से पूजा। तो देख सकते हैं मैं अपने भी लगाई हूँ, उसके बाद पहले लगा दी थी चंद्रमा माता को, उसके बाद करवा माता को, फिर खुद को लगाई हूँ क्योंकि जूठा नहीं होना चाहिए। आप देख सकते हैं जो ये हाथ में मेरे है ये फीक है, सात फीक होती है हमारे यहाँ, बढ़नी जिसे कहते हैं। अब मैं इसे करूँगी, घूमूँगी। सात बार हमारे यहाँ घूमते हैं और ये घूम के फिर करवा माता के सामने आके हाथ जोड़ते हैं, जो कि ये पूजा के टाइम पे हम ज़रूर करते हैं अपना। तो बताइएगा आप लोग कि इसी तरह से आप सबके यहाँ पूजा होता है या नहीं होता, क्योंकि हमारे यहाँ इसी तरह से पूजा होता है। जैसे कि मैं बताई कि हमारे हमारे उधर पूजा इस तरह से इसीलिए होता है कि हम वहाँ से अपने सिद्धार्थनगर ज़िला से हैं, जब हमारे यहाँ इस तरह से पूजा होती है ससुराल मायके में दोनों जगह। तो सेम सब कुछ ऐसे ही है जैसे मैं कर रही हूँ, तो मैं वही रीति रिवाज यहाँ पर भी अपनाई हूँ, वही यहाँ पर भी कर रही हूँ। तो देख सकते हैं सिंघोरा जो शादी वाला है वो हाथ में लेके हम घूमते हैं, तो वही मैं भी लेके घूम रही हूँ। सात बार घूमूँगी और जितनी बार घूमते हैं उतनी बार इस बाल जो हमारा है सर का बाल, वो बाल रहेगा और कुछ सॉरी ये बढ़नी और सिंघोरा, ये चीज़ें हाथ में, साड़ी का पल्लू, ये चीज़ें हम हाथ में लेके उसके बाद घूमते हैं और इसके ऊपर से लोग मतलब लड़का हो, देवर हो, कोई भी हो, वो पानी डालते हैं। तो देख सकते हैं कि मेरे तो दीपांशु डाल रहा है क्योंकि मैं पूजा कर रही हूँ। तो इसी तरह से हमारे यहाँ का रीति रिवाज है, जैसे कि मैं बताती रहती हूँ आप सबको कि जो हमारे यहाँ पूजा होगा, जैसी रीति रिवाज है, वो सब बातें मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी, बताऊँगी। तो इसीलिए मुझे अच्छा लगता है आप सबके साथ बातें करना और शेयर करना, बताना अच्छा लगता है, इसलिए मैं बता रही हूँ। तो आप सब इसी तरह से ब्लॉग में बने रहिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा प्यार सपोर्ट देते रहना कि ताकि मैं अच्छी अच्छी ब्लॉग्स ला सकूँ, आप सबको बता सकूँ, दिखा सकूँ।
तो देख सकते हैं कि जैसे जब मैं कहानी सुनी थी तो सात दाना गेहूँ का मैं रख ली थी पल्लू में बाँध के। अब जब मैं अर्घ दूँगी मतलब जल चढ़ाऊँगी तो वो सात दाने ले ली। अब उसी उसी को डाल के उसके बाद मैं जल चढ़ा दूँगी। जब कहानी सुनते हैं तो हम ऐसे ही दाना लेकर कहानी सुनते हैं। तो देख लीजिए मैं जल चढ़ा रही हूँ, पूजा कर रही हूँ। तो करवा चौथ माता से आशीर्वाद ले रही हूँ कि सदा सुहागन रहूँ। इसी तरह से मतलब माता रानी मेरे सुहाग अमर रखें, बनाए रखें और सदा खुश रहूँ। तो देख सकते हैं आप लोग कि पूजा हो चुका है, पूजा संपन्न हुआ। हमारे यहाँ इसी तरह से पूजा होता है। रात भर के लिए मैं यहीं पर रख दूँगी और गाय के गोबर से मैं ये चौक बनाई हूँ, क्योंकि गाय के गोबर लीपा जाता है, लेकिन मैं इतना ही कल।